हेलो फ्रेंड जैम आतथी प्रेंड आज मैं आपको प्यादा डीजाइन बना के बताऊंगी यह देखिए बेबी इनर बनाई है मैं तो इस तुञाईन में आपको डाल के बताऊंगी किस तरीके से मैं इसमेने इस पर बनाया है तो इस पे आपने टू-टू के मुल्टिपल से फंदे डालने है, जितने भी आपको चाहिए, इस पे मैंने 56 फंदे डालने है, अब देखिये किस तरीके से हमने पहली सलाई बनाने है, ध्यान से देखिये फ्रेंट, यह देखिये, यह मैंने यहाँ पे कोई बॉर्डर नहीं सिर्फ ऐसे ही इन फंदों को स्टार्ट करें पहली सलाई ये कुल्टी उल्टी बनाई है फंदे डालने के बाद फिर हम ऐसे ही बनाएंगे अब देखिए पहला फंदा हम सीधा बनाएंगे इसको स्लिप करेंगे ये हम सीधा बनाएंगे इसको स्लिप करेंगे पूरी स्लाई इसी तरीके से बना देंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक बनाएंगे, एक स्लिप करेंगे, एक बनाएंगे सिर्फ इसमें हमने एक ही स्लाई उल्टी उल्टी बनाई है, उसके बाद हमने डिजाइन स्टार्ट कर दिया है तो एवली इनर हम जीरो से शिक्स मंत की वेबी के लिए बनाएंगे बस पूरी हम इसी तरीके से बना देंगे फिर उल्टी स्लाई पे मैं आपको पताती हूँ उल्टी कैसे बनाएंगे चारी स्लाईयों का इस डिजाइन है चार स्लाईयों में कम्प्लेट हो जाता है आप उल्टी स्लाई पे देखिए यह जो स्लिप करा फंदा है इसको ऐसे उतारेंगे और एक उल्टा बनाएंगे एक स्लिप करेंगे यह उल्टा बनाएंगे पोरी स्लाइ को हम ऐसे ही बना देंगे इसमें और बहुत सुन्दर डिजाइन बने के आता है छोटी छोटी बनाई के है आपके अपनी मरजिय अगर आप बॉर्डर बनानाचाते हो उसके बाद इसे बाले लिजाइन को बनाना चाहते हो तो पहले इसी तरीके से बनाएंगे अब तीसरी स्लाइद देखे यह जो हमने फंदा स्लिप करा था इसको द्यान से देखना अब और यह वाला हम उल्टा बनाएंगे जो स्लिप करा है उसको हम सीधा बनाएंगे यह उल्टा बनाया और यह जो स्लिप करा था इसको हम सीधा बनाएंगे एक सीधा, एक उल्टा, स्लिप करा हुआ हम सीधा बनाएंगे, और जो दूसरा फंदा है, उसको हम उल्टा बनाएंगे, देखें, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, पूरी सलाई हम इसी तरीके से बना देंगे, लास तक, यह हमारी तीसरी सलाई है अगली हमारी चौती बस इनी चार सलाईयों को हमने बार-बार पीट करते जाना है और बहुत ही सुन्दर हमारा छोटी-छोटी बुनाई का डिजाइन कम्प्लीट हो जाता है और बहुत ही पफ वाला यह स्वाटर बनके कम्प्लीट होगा मोटा मोटा चाहिए और पूम हमारा चाहिए अब चौथी स्लाई पूरी हम उल्टी ही बनाएंगे इसमें हमने कुछ नहीं करना है सिर्फ सभी फंदों को हमने उल्टा बना देना है इस तरीके से और अगली स्लाई पे हमने फिर से डिजाइन स्टार्ट करना है तो मैं अगली स्लाई पे बताती हूँ आपको दुबारा से हमने किस तरीके से डिजाइन स्टार्ट करना है तो पूरी स्लाई में बना लेती हूँ अब देखिए फ्रेंड दुवारा से हमने डिजाइन स्टार्ट करना है तो पहले हमने ये वाला फंदा स्लिप करा था और ये हमने बनाया था अब देखिए अब हमने ये वाला स्लिप करना है और इसको बनाना है जब चार सलाई यहां बनाने के बार पांच भी सलाई हमने इस को सीधा बनाएंगे यहाँ पर उल्टा फंदा है इसको हम स्लिप करेंगे इसको सीधा बनाया इसको स्लिप करा इसको सीधा बनाया चूप करा और अगली सारी डिजाइन हम वैसे ही बनाते जाएंगे चार चार सलाईयां वैसे ही और ही हमारा डिजाइन बनता जाएगा उल्टी सलाई पर जो हमने स्लीप करा है उसको हम स्लीप करेंगे और जो हमने बना रखा है उसको बनाएंगे इसके बाद फिर हम एवाला फंदा बनाएंगे इसको स्लिप करेंगे इस बार हमने एवाला स्लिप करा इसको बनाया अगली बार हम एवाला बनाएंगे और इस स्लिप करेंगे बस इसी तरीके से हमें बनाते जाएंगे और देखे बहुत ही प्यारा सा हमारा है छोटी छोटी बुनाई का डिजाइन इस तरीके से बन के आएगा तो फ्रेंड इस वाले डिजाइन को एक वार जुरू ट्राई कीजिएगा बहुत ही सुन्दर बन के आता है तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को थेंक यू अब देखे फ्रेंड इसकी लेंथ मैंने कंप्लेट कर लिए है यह 5 इंच की लेंथ बनाई है यह साड़े 5 इंच की और 1.5 इंच हम इसके उपर बनाएंगे यहां पर तो 7 इंच इसकी टोटल हो जाएगी तो देखे अब हमने क्या करना है यहां से हम इसकी कटिंग करेंगे तो बैक साइड पर मैंने इस तरह से कटिंग करी है यही बॉर्डर हम यहां बनाएंगे दोनों साइड और यहां से 7 फंदे हम यहां से कम करेंगे साथ ही यहां से और दस दस पंदों का हमने बॉर्डर रखा है तो देखे यह बॉर्डर हम दस पंदों का ऐसे ही बनाएंगे और बीच में हम प्लेन बनाएंगे जो हमारा डिजाइन बन रहा है हम ओई बनाएंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और दस हब इस से आगे हम यह देखे इस तरह से फंदा पलटेंगे और दो का एक करेंगे और अगले फंदे हम सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, चोड़ा, सत्रा, अठारा, उननिस, बीस, एक्किस, बाईस, तेज, चोबिस, पचिस, चबिस, सताइस, अठाइस, उननातिस, तीस, एकतिस, वतिस, तेतिस, चोटिस, और देखें, दो, चार, छे, आठ, दस, अब यहां के जो दो फंदे हैं, इनको पहले हम ऐसे उतारेंगे, और दो का एक हम इस साइड करेंगे, ऐसे, और अगला डिजाइन ह हम बैसे ही बनाएंगे, एक सीधा, इसको स्लिप करा, इसको स्लिप करा, सीधा, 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 और रास्ट का भी सीधा, तो देखिए, दस पंदे हमने इस साइड छोड़े बॉर्डर के लिए, दस ही हम इस साइड छोड़ेंगे, और बीच पे हम प्लेन बनाएंगे तो एह जो हमारे दस फंदे बौडर के हैं इनको हम बैसे ही उल्टी सिलाई पे जो हमारा डिजाइन है बैसे ही बनाएगे आप में हमने दू का एक करा था और बीच के सब फंदों को हम इसी तरह से उल्टा बना देंगे अगले दस फंदों तक हमारे पास 56 फंदे हैं टोटले तो ऐसे ही बनाते जाएंगे हम इनको पूरी स्लाई और यहाँ पे फिर साथ बार हम ऐसे ही फंदे कम करेंगे सीधी स्लाई पे दोनों साइड साथ साथ 14 फंदे हम कम करेंगे तो यह पूरी स्लाई हम ऐसे ही बना देते हैं फिर सीधी स्लाइप पे दिखाती हूँ मैं अब सीधी स्लाइप पे देखे फिर से ये देखे ये वाला फंदा हम सीधा बनाएंगे और ये देखे ये जो पहले से सीधा चल रहा है इसको हम उल्टा बनाएंगे ये सीधा ये उल्टा जीधा और कि अथि अब एफ ये बनाएंगे तो दूसरी बार हमारा दो इक होगय यहां पर हम सात बार करेंगे और अगले सभी फंदोको हम सीधा बना देंगे और आगे जाके फिर हम ऐसा ही डिजाइन बनाएंगे बौडर का उस साइड जाके और उल्टी सलाई चोथी हमारी पूरी उल्टी बनती है डिजाइन की तो यह हम उल्टी बनाएंगे बहुत ही सुन्दर हमारी बेवी इनर बहुत ही पफ़ वाली बनके आईगी यह देखिए यह लिजाहिन हमारा डबल आता है इस साइड और इस साइड ऐसे अब यहां पर हम फिर पहुंचगे यह दो का एक करेंगे इस साइड से अब देखिए सीधा जा रहा है तो इस वाले फंदे को हम उल्टा बनाएंगे एक सीधा एक उल्टा एक सीधा उल्टा सीधा और अब देखिए उल्टी स्लाई हम सभी फंदों को यह हमारी चौती स्लाई है तो इस सारी उल्टी की उल्टी बनेंगे यह देखिए लास तक सभी फंदों को उल्टा बना देंगे फिर एक बार सिधा लाए पर बताती हूं अब देखिए दुबारा से हमें धिझाई स्टा पर करेंगे तो इह देखिए जो उल्टे फंदे वाला है इसको हम अले करेंगे और इसको हम बनाएंगे तो आपागर देखिए दो और तीन इसको स्लिप करा इसको बनाया इसको स्लिप करा जो उल्टे फंदे वाला इसको स्लिप करेंगे इसको बनाएंगे इसको बनाएंगे और यहां से फिर पल्टा मारेंगे इस तरीके से और दो का एक करते जाएंगे और अगले सभी फंदों को ऐसे ही, यहाँ पर हमारे तीन वार, दो का एक हो गया, साथ वार इस साइड करेंगे, साथ वार इस साइड, फिर साथ वार फंदे कम करने के बाद, फिर आगे दिखाते हूं आपको, बीच में हमारा इस तरीके से प्लेन आएगा, तो यह मैं बना ल करेंगे, यह फंदे हम बंद कर देंगे, तो छे बार हमने बंद कर लिया, साथ वी बार हम इसके साथ ही बंद करेंगे, तो देखे, यह जो हमारा डिजाइन चल रहा है, इसको वैसे बनाएंगे, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और दस, अब यहां से हम यह अगला और पीछे वाला इसके उपर से उतार देगे, और देखे, यह जो हमारे बीच के सीधे फंदे हैं, यहां तक, एंडे ने बीच वाले इसके फंदे बंद कर देगे, तो तर विया, ऑपे सीधे पंदे लिए हैं, फिर, इसके बाद दोनों साइड के हम स्टैप जो हैं वो अलग-अलग बुनेंगे जितनी हमने बैक पार्ट की लेंथ रखिया है उतनी हम फ्रंट पार्ट की भी रखेंगे इसकी दोनों की ब्राबर आती है लेंथ कम ज्यादा नहीं होती इन दो का हम यहां भी एक करेंगे तो साथ साथ बार दोनों साइड से हमारे कम होगे फंदे और यह फंदा भी हम देखें दो चार छे आठ दस तो एक बचाएगा तो ऐसे हमारे सारे फंदे बंद होगे और पंदे फंदे और इन ही फंदों को एक साइड के हम बनाएंगे पहले जैसे हमने यह वाले बनाये तो दिखेंगे यहां पर ने बंद करें तो एक तो इस वाले पर बंद करें तो एक तो तो 3, 4, 5, 6 डिजाइन बनाये हैं इसकी लैंध भी मैंआपको बता देते हूं इन देखिए, 3 इंच की लेंद है इसकी, तो 3 इंच हम इसको बना लेते हैं, फिर मैं आगया आपको दोनों साइड से जोड़ना बताते हूं, पहले ए वाले साइड बनाएंगे, जिस साइड धागा है और यहां से धागा काटके हम एवाले बनाएंगे, और बीच वाले हमारे बनाना है देखिया वला स्लिप करा यह बनाया लिए बनाया बनाया लास्ट का भी बना दिया आप है अब फेट से देख लिजी प्रहला फंदा तो हम स्लिप करेंगे और लंबे यहां से जा रहा है और यह हमारा उल्टे फंदे वाला है, इसको हम सीधा बनाएंगे, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, तीसरी स्लाई होगी, चौथी पूरी उल्टी बनेंगी, चौथी स्लाई के हमने कोई भी डिजाइन ने बनाना होता है, अब ये वाली स्लाई हम पूरी उल्टी बन यह दोनों साइड का मैं बना लेती हूं फिर आपको जोडना बताती हूं और आगे सिलना बताती हूं किस तरीके से हम इसको सीलेंगे बहुत ही इजी तरीके से हम इसको सीलेंगे बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है तो यह मैं बना लेती हूं यह दिके एक डिजाइन बन गया ह अब हमारा इसके उल्टे फंदे वाला है तो इसको हम स्लिप करेंगे और इसको हम सीधा बनाएंगे, इसको सीधा बनाएंगे, इसको सीधा बनाएंगे, यही ध्यान रखना है, जो उल्टे वाला फंदा है, जब हम दूसरा डिजाइन स्टार्ट करेंगे, तो इस फंदे को हम स्लिप करेंगे, तो यह मैं बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आगे इनको हम बंद करेंगे जोड देंगे दोनों पार्टों को एक खंदा इस साइड का एक इस साइड का दो का एक करा अगले वाला दो का एक करा तीछे से उतारती है लास तक हम इसी तरीके से इन खंदों को बंद कर देंगे इतार दिया फिर अगला वाला बंद करा फिर पीछे वाला इसके उपर से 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 उ झाल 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 में यहाँ से थोड़ा सा धागा कारतेंगे प्लिकुल थोड़ा सा उसको हम फिर की ।्व हम कृरोसिय यासुज अंदर की साइड को फोलड और जिकलिए अब इसके बाद फिर मैं आपको सिलना बताती हूं के है कि कृरोसिय से हम अंदर की साइड करतेंगे तो यह देखिए यह फ्रांक पार्ट यह बैक पार्ट इस तरीके से यह बनके आएगा अब एक साइड में आपको चिलना बताते हूं इस तरीके से हम इसको उल्टा करेंगे और जो धागा यहां पे बचा हुआ है उसी से हम इसको सिल देंगे और यहां पे पहले एक नोट लगा देंगे टाइट सा ताकि यह खुले ना और एक धागा आप काटेंगे हम दो में से एक काट देंगे यह इस तरीके से अब सुई में हम दागा डालेंगे अब ऐसे सीधी साइड अंदर की साइड करेंगे उल्टी बाहर की साइड और यहां से लेके जहां से हमने देखिए गटाना स्टार्ट करा है वहां तक से जाएंगे उस से उपर नहीं से लेंगे हम जहां से गटाना स्टार्ट करा है तो देखि है एक इस साइड सा एक इस साइड से यहां पे दो टांग के अच्छे से लगा देंगे टाइट से आप देखिये अब देखिए यहां सुई डालेंगे और ऐसे उपर की साइड निकाल देंगे फिर यह हमारा धागा है इसके नीचे यहां पे सुई डालेंगे और उपर की साइड निकाल देंगे पेर धागे की नाइचे की साइड सुई डालेंगे धागे उपर की साइड निकाल देंगे इस तरीके से हमें सील देंगे और सीलेंगे जहां तक हमने एक गटाना स्टार्ट कराएं यहां से यहां तक इतना हम इसको चिल लेते हैं फिर दिखाते मैं आपको इसका फाइनल लोक अब दिखे फ्रेंड इसका फाइनल लोक सीधा करके भी दिखाते मैं आपको बहुत ही सुन्दर हमारी बेबी इनर कंप्लेट हो गई ह यह देखिए डिजाइनर यह देखिए बहुत ही सोफ्ट वाला धागा यह और इनर के लिए बहुत ही परफेक्ट है तो इस तरीके से एक वाज रूँ ट्राइ किजिए गए बेबी इनर यह देखिए फ्रेंड तो फ्रेंड आपको विडियो अच्छा